Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात करने वाले हैं JP University सेशन 19-22 के बारे में। जी हाँ, बहुत बड़ी खबर यहाँ पे JP University सेशन 19-22 के लिए निकल के सामने आ रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पे रिजल्ट्स के लिए वेट कर रहे थे और बहुत सारे छात्र छात्राएं यहाँ पे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे सर रिजल्ट्स कब आने वाला है, और आज के बारे में लेटेस्ट अपडेट रिजल्ट्स के बारे में, क्योंकि बहुत टाइम से यहाँ पे स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे। 18-21 सेशन का, आपसे पहले वाले सेशन का यानी कि रिजल्ट्स जारी कर दिया गया था। और ये आपको पता हो तो JP University में रिजल्ट्स का सेशन चल रहा है, यानी कि रिजल्ट्स पे रिजल्ट्स यहाँ पे रिलीज़ कर रहा है JP University, और आपका भी यहाँ पे समय आ चुका है। तो अपना अपना रोल नंबर और अपना अपना जो भी यहाँ पे रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ है, यहाँ पे आपका रिजल्ट जो है वो रिलीज चेक होता है, तो सारी की सारी निकाल लीजिए, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट्स का भी वक्त यहाँ पे आ चुका है। बात करने वाले हैं डिटेल से, क्या कुछ निकल के आया हुआ है सामने, सारा क्या लिंक्स है, क्या क्या है, सारा कुछ यहाँ पे बात करने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे JP University से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। अभी तक अगर नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाए, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। लेके चलते हैं सीधा सबसे पहले आप लोगों को उस नोटिस के ऊपर। तो स्टूडेंट्स आपका भी यहाँ पे नंबर आ चुका है, यानी कि सेशन 19-22 का भी नंबर आ चुका है। ऊपर यहाँ पे जो हेडलाइन है इसको देख के यहाँ पे हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं। ऊपर जो हेडिंग यहाँ पे लिखी हुई है, सत्र 19-22 के Part-1 की परीक्षा हो गई, 4 माह रिजल्ट का है इंतज़ार। तो इंतज़ार जो है वो यहाँ पे समाप्त हो चुका है सभी स्टूडेंट्स का। फाइनली बता दिया गया आप सभी स्टूडेंट्स को और क्या क्या बताया गया, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में यहाँ पे मिलने वाली है। जब से यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है, जब मिलनी चाहिए स्नातक की डिग्री तब छात्र कर रहे Part-1 के रिजल्ट्स का इंतजार। यानी कि जब आप लोग का यहाँ पे रिजल्ट की अगर बात करें तो आप लोग का जो कॉपीज़ है वो बहुत पहले ही चेक कर ली गई थी, लेकिन अभी तक कुछ अधिकारियों के सिग्नेचर्स के कारण, कुलपति के सिग्नेचर्स के कारण रिजल्ट रिलीज नहीं किया जा रहा था। लेकिन फाइनली आप सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे इंतजार खत्म होता हुआ यहाँ पे आप लोग को पता, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कुमारी सीबीएसई ने इंटर के ये सारी की सारी वो चीज़ें हैं जो कि अभी तक स्टूडेंट्स बता रहे थे कि हमें कितनी प्रॉब्लम आ रही थी। ये सारी की सारी कुछ चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं जो जो कि सेशन 19-22 के छात्र छात्राएं हैं, जैसे कि को, कोई स्टूडेंट्स हैं उन्हें उन्होंने 19-22 सत्र में कमला राय कॉलेज में बायोलॉजी में स्नातक करने के लिए नामांकन करा लिया। सपना था कि 2022 में स्नातक करने के बाद आगे की पढ़ाई के लिए बीएचयू या दिल्ली जाएं। और वहीं पे अगर दूसरे की बात करें तो jpu में नामांकन कराने के बाद प्राची अवसाद में है, यानी कि डिप्रेशन में, यानी कि jpu उनका रिजल्ट ही अभी तक जारी नहीं कर रहा था। साथ में 2022 में यहाँ पे स्नातक की डिग्री मिल जानी चाहिए थी, तो यहाँ अभी Part-1 का रिजल्ट तक नहीं आया। यानी कि आप लोग का 2000 यहाँ पे अगर आपका सेशन का नाम ही है 19-22, अभी तक आप लोग का थर्ड ईयर का रिजल्ट यहाँ पे जारी होना था, लेकिन अभी तक आप लोग का यहाँ पे Part-1 के रिजल्ट्स का वेट आज तक आप लोग स्टूडेंट्स कर रहे थे। लेकिन फाइनली अगर हम बात करें, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि जिले यहाँ पे जैसे कि अगर हम पूरा यहाँ पे पढ़ें तो यहाँ पे बहुत यहाँ पे देर लग जाएगी, लेकिन यहाँ पे अगर हम लास्ट डायरेक्ट डायरेक्ट इस लास्ट कंक्लूजन पे आ जाएं तो ये देख के स्टूडेंट्स यहाँ पे खुश हो जाएंगे, क्योंकि माह आप लोगों को पता है मार्च का माह अंत ही है ये, क्योंकि सभी के सभी स्टूडेंट्स जिस तरह से यहाँ पे वेट कर रहे थे, सभी के सभी स्टूडेंट्स वो उनका इंतज़ार यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, क्योंकि सभी के सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे रिजल्ट जो है बहुत ही अच्छी तरीके से रिलीज़ होने वाला है इस माह के अंत तक, क्योंकि अभी तक उन्नीस बाईस सेशन के बारे में कोई भी अपडेट JP University द्वारा जारी नहीं किया गया था, लेकिन फाइनली JP University द्वारा अपडेट जारी कर दिया गया है। इस माह के अंत यानी कि दो से तीन दिन के अंदर आप लोग का रिजल्ट जो है वो फाइनली रिलीज़ कर दिया जाएगा। जैसा कि यहाँ पे स्टूडेंट्स देख सकते हैं कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय में परीक्षा नियंत्रक अनिल कुमार सिंह, यानी कि आपको बता दें कि जो ये परीक्षा नियंत्रक, इनका नाम प्रोफेसर अनिल कुमार सिंह, और अनिल कुमार सिंह यहाँ पे जैसे कि आप लोग का एग्ज़ाम जो लेना होता है, एग्ज़ाम से लेने, एग्ज़ाम लेने से एकदम लास्ट यानी कि रिजल्ट जारी करने तक पूरी की पूरी जिम्मेदारी अनिल कुमार सिंह की होती है यहाँ पे JP University में। तो उन्होंने बताया कि इस माह के अंत तक Part-1 का रिजल्ट रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट के आते ही Part-2 एवं 3 की परीक्षा ली जाएगी। लेट के पीछे परीक्षा लेने वाली एजेंसी के कार्य में देरी है, लेकिन अब रिजल्ट में लेट नहीं होगा। स्टूडेंट्स आप लोग एक्साइटेड हो जाइए, क्योंकि और आप सभी स्टूडेंट्स को बेस्ट ऑफ लक है अपने अपने रिजल्ट्स के लिए, क्योंकि रिजल्ट्स फाइनली एक से दो दिन में आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और जो जो स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज थे कि रिजल्ट्स क्या अभी भी जारी नहीं होगा, लेकिन हालांकि एक बात है कि लेट तो आप लोग का यहाँ पे हो चुका है, क्योंकि लेकिन धीरे धीरे आप लोग का इसी साल दो एग्ज़ाम यानी कि आने वाले चार महीनों के अंदर दो एग्ज़ाम लिए जाएंगे, यानी कि पार्ट सेकेंड का और यहाँ पे पार्ट थर्ड का, यानी कि दोनों के दोनों एग्ज़ाम आप लोगों का लिया जाने वाला है। हालांकि लेट है, लेकिन आप लोग का जैसे ही रिजल्ट दो से एक से दो दिनों के अंदर जारी किया जाएगा, उसके जस्ट बाद एग्ज़ाम फॉर्म, फिर नया एग्ज़ाम का शेड्यूल यानी कि Part-2 का शेड्यूल, ये सारी की सारी चीज़ें लगातार होने वाली है, यानी कि बहुत कुछ यहाँ पे होने वाला है आपके सेशन में, जो कि यहाँ पे उन्नीस बाईस Part-2 के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। तो सभी के सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे बड़ा अपडेट निकल के सामने आ गया है। हालांकि अगर आप लोग के पास कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछ सकते हैं। हालांकि फाइनली जारी कर दिया गया JP University से यहाँ पे उन्नीस बाईस सेशन के बारे में लेटेस्ट अपडेट। तो सभी के सभी स्टूडेंट्स अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और वीडियो अगर Live देख रहे हैं तो Live चैट में भी अपना सवाल यहाँ पे पूछ सकते हैं। हालांकि अपनी तैयारी भी लगातार यहाँ पे शुरू कर दें Part-2 के एग्ज़ाम्स के बारे में, एग्ज़ाम्स के लिए खास कर, क्योंकि उसमें भी अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि अभी तो रिजल्ट आया है तो टाइम अभी बहुत बचा हुआ है। तो आपको बताने कि आपका ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं बचा हुआ है, थोड़ा सा वक्त आपको Part-2 के एग्ज़ाम फॉर्म को भरने के लिए दिया जाएगा और उसके जस्ट बाद आप लोग की Part-2 की परीक्षा ले ली जाएगी। तो सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि रिजल्ट्स आने के बाद बहुत कुछ यहाँ पे होने वाला है। कुछ स्टूडेंट्स प्रमोट भी होने वाले हैं कुछ स्टूडेंट्स का यहाँ पे, क्योंकि आप लोग को बता दें रिजल्ट इस बार अच्छा तो है, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होने वाले हैं, कुछ स्टूडेंट्स का पेंडिंग भी होने वाला है। तो सभी के ऊपर पूरा का पूरा कवरेज आप लोग को हमारे चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा। रिजल्ट्स के लिंक्स जैसे एक्टिवेट होते हैं आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहेंगे। हालांकि कोई भी अगर आप लोग का क्वेश्चन क्वेरी है तो ज़रूर पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। फाइनली रिजल्ट्स का आप लोग का दिन भी आ चुका है, एक से दो दिनों के अंदर मंथ खत्म होने वाला है, रिजल्ट भी आप लोग का यहाँ पे आ चुका है। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि सभी स्टूडेंट्स को इसके बारे में यहाँ पे पता लग जाए। तो ये सारे यहाँ पे कुछ और ये जो आप लोगों को तीन पैराग्राफ दिख रहे हैं स्टार्टिंग के, इसमें कुछ स्टूडेंट्स ने अपने अपनी बातें बताई हैं। जैसे कि आप लोग के, आप लोग से अगर पूछा जाए तो आप लोग के पास ज़रूर कुछ ना कुछ बातें होंगी कि इतने दिनों से आप लोग का रिजल्ट नहीं आ रहा तो आप लोग को कैसा फील हो रहा होगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप लोग के पास भी कोई ना कोई कहानी होगी। तो इसमें भी दो से तीन स्टूडेंट्स की कहानियाँ लिखी हुई हैं कि उन्हें कैसा लग रहा था कि अभी तक उनका रिजल्ट नहीं आ रहा था, या फिर तीन साल का कोर्स जो है वो अभी तक एक साल का यहाँ पे, एक साल की ही चीज़ अभी तक यहाँ पे हुई है। तो फाइनली यहाँ पे कुछ दिन यानी कि एक से दो दिन और यहाँ पे वेट करना है, आप लोग का यहाँ पे रिजल्ट जो है वो भी यहाँ पे जारी कर दिया गया। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट अपडेट के साथ, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे, और आगे बहुत कुछ आपके कॉलेजेस में जो भी होने वाला है सारा कुछ आपको हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप पे देखने के लिए मिलेगा। जो भी आपके प्रोफेसर सब्जेक्ट्स में जो भी चीज़ें होंगी तो उससे भी जुड़े रहने के लिए हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाए। नीचे दोनों का लिंक दिया हुआ है, यानी Telegram और WhatsApp दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को दिया हुआ है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, और मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ जैसे कोई भी लिंक एक्टिवेट होता है। और यहाँ पे आप लोग को बता दें कि आप अगर JP University का ऑफिशियल वेबसाइट जानते हैं, उसके नीचे लिंक्स जो हैं वो नोटिफिकेशन के तौर पर और लास्ट में एक लिंक का जो टैब है वो अपने आप ओपन हो जाता है। हालांकि जैसे रिजल्ट जारी होता है वैसे आप लोग को सारा का सारा दोबारा से फुल प्रोसेस के साथ यहाँ पे वीडियो बना दी जाएगी किस तरह से आप लोग को यहाँ पे चेक करना है। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछ सकते हैं, और इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और Live देख रहे हैं तो Live चैट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ जैसे कोई भी अपडेट जारी होता है। और अपडेट से जुड़े रहने के लिए नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ जैसी कोई भी अपडेट JP University द्वारा जारी की जाती है उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।